सब्सक्राइब करें डॉक्टर शर्माज संजीवनी होविपथी चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इस तरह के हेल्थ वीडियोज आपको हमेशा मिलते रहें तैंक यू नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिल से हम सभी के इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है डॉक्टर सर्मा संजीवनी होविपथी राइपू छतिसगर से आज का वीडियो बहुत इंपोर्टन वीडियो है और यह बहुत छोटा सा वीडियो होने वाला है और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह आप रोज होने वाली पेट की समस्या से गैस की समस्या से, अपच से, एसेडिटी से और होने वाले सौफ्ट मोशन से जो की तीन चार बार आपको जाना पड़ता है इस समस्या से कैसे आप ठीक होंगे, कैसे आप निदान पाएंगे और वो भी केवल दो महतोपूर दवाओं के साथ और ये दवाएं जो की किसी भी तरह के साइड इफेक्ट से मुख्त हैं चलिए मैं वीडियो सुरू कर रहा हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ बहुत सौर्ट में दवाईयों का नाम नोट कीजिए पहले, पहली दवाई है लाइकोपोडियम 200 लाइकोपोडियम 200, दो दो बून दिन में तीन बार और नकस्वामी का 200, दो दो बून दिन में तीन बार ये डोस दोनो दवाईयों के हैं और ये दवाई बहुत ही आसाई से आपको देश में कहीं भी किसी भी होमेपेथे स्टोर में या किसी भी होमेपेथे डॉक्टर के पास या ओनलाइन पॉमेसी में भी अवेलेबल हैं और पेट के रोगों के लिए जो आजकल की जीवन सहली से संबन्दित है उसके लिए ये एकदम बरदान है और इन दवाईयों को आपको अपने घर पे रेगुलरली रखना ही है और इसका यूज करके देखिए इन दोनों के सिंटम्स मैं आपको बतायता हूँ डिफरेंसेट करके आप इनको लीजेगा कैसे हैं इनके सिंटम्स यदि आपका पेट में पेट फूला लगता है और पेट से ढकारें आती है और गले में ऐसा लगता है जैसे कोई खटी चीज या खटा पानी आ रहा हो इस तरह का सैंसेशन आपको हो जाए इरक्टेशन जिसे बोलते हैं सार इरक्टेशन खटा पानी जैसा आने की प्रवती आपको महसुस हो रही है और पेट फूला फूलास लगता है नीचे के तरब पेट बहुत ज़यदा फूल जाता है गैस बर जाती है और धकारें बहुत ज़यदा आती है आपको दरबाई लेनी है लाइको पोडियम 200 200 इसमें मोसन चिपचिपा आता है लेटिन एकदम क्लियर नहीं होता है और यह चिपकता है दूसरी दवाई है नक्स्वामी का यह दिया आप रात में जाग रहे हैं या आपको कुछ चाय कॉफी या ड्रिंग क्या इस तरह की चीजों का एडिक्सन है और आप बहुत देर रात तक काम कर रहे हैं आप बहुत जड़ा वर्कोहलिक हैं और आजकल की लाइफस्टाइल के हिसाब से आजकल की जीवन से लिके हिसाब से आपको नाइट सिफ्ट वगेरा करनी पड़ती है और पेट क्लियर नहीं होता पेट साफ नहीं होता और थोड़ा सा भी मोशन जो होता ह उसके लिए आपको effort लगाना पड़ता है ये दो समस्या हैं जो मैं बता रहा हूँ बहुत important है एक तो lycopodium में जिस तरह की समस्या है पेट फूलने वाली और दूसरी ये जो समस्या है नक्सवामिका में आती है कि आपको soft motion के लिए भी ताकत लगानी पड़ती है और motion clear नहीं होता बार-बार जाने की इक्षा होती है लेकिन motion clear नहीं होता यही समस्या सबसे बड़ी समस्या है और यदि इसका इलाज मिल जाए तो ये आपके लिए आगे आने मादे समय में बड़ी पीमारियों से आपको रोकेगा बहुत important drug है दोनों दवाईया Lycopodium 200 और Nux Vomica 200 यदि ये दोनों दवाईयों के लिक्षन भी आपको एक साथ मिल रहा है तो आप इन दोनों दवाईयों को एक साथ ले सकते हैं दो दोन एक दोनों के आटनेट में और फिर देखिएगा आपको कितना अच्छा रिजल्ट मिलता है आसा ये वीडियो आपको पसंद आएगा लाइक, सेयर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा यदि आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरू कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें थैंक्यू पर वाचिंग इस वीडियो जैहिन जैवालत